नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाले हैं nbcc इंडिया लिमिटेड के बारे में। आज के दिन भारी गिरावट देखने को मिल रहा है, पाँच परसेंट लगभग बाजार में स्टॉक में करेक्शन देखने को मिला। काफ़ी सारे अपडेट निकल कर आ रहे हैं, बहुत सारे पॉजिटिव अपडेट आपने देखे होंगे nbcc में। शेयर ने 180 के लेवल को फिर से टेस्ट किया था, आप देख सकते हो शेयर ने बहुत ही बढ़िया हाई बनाया था, लेकिन यहाँ से स्टॉक में डायरेक्ट करेक्शन देखने को मिल गया और लगभग पाँच से छः परसेंट स्टॉक गिर जाता है। समझ सकते हैं किस प्रकार से स्टॉक में पैनिक सिचुएशन बने हुए हैं। हालांकि पीएसयू ऑलरेडी करेक्ट ही हो रहा है, कहने की बहुत ज़्यादा गिरावट में जा रहा है, तो समझ सकते हैं nbcc पे आज बाजार का बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है दोस्तों। ईरान और इजराइल में चल रहा है बहुत ही बड़ा इशू, जिसके वजह से मार्केट में बहुत ही बड़ा प्रेशर देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हो ईरान और इजराइल मिडिल ईस्ट में बहुत ही भयंकर तबाही मचा हुआ है, जिसका बहुत बड़ा असर बाजार पे देखने को मिल रहा है। खासकर दोस्तों यूएस बाजार, आप देख सकते हो यूएस बाजार आज वीकनेस यहाँ पे दिखा रहा है, रशिया भी वीकनेस दिखा रहा है, तो समझ सकते हो इसका नेगेटिव असर कहीं ना कहीं भारतीय बाजार पर भी देखने को मिल रहा है। और जिसने भारतीय बाजार में इन्वेस्ट कर रखा है वो भी यहाँ पे पैनिक में अगर शेयर को सेल करता हुआ दिख रहा है। हालांकि बाजार ने तो हाई पे हाई बनाया, बाजार बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर रखा है। बाजार की बात कर ले इंडिया बाजार, तो आप देख सकते हो बहुत ही ज़बरदस्त हाई और थोड़ा यहाँ पे गिरावट चल रहा है। आप समझ सकते हो जब अच्छा हाई बनता है तो फिर थोड़ा गिरावट होता ही है, उसी प्रकार यहाँ भी, उसी प्रकार यहाँ भी। तो इसमें कुछ और अगर नेगेटिव हो जाता है तो फिर और ज़्यादा बिकवाली हो जाता है। हालांकि रैली कंटिन्यू है और कंटिन्यू रहने वाला है, टेम्प्रोरी ये सब गिरावट है, तो इसमें डरना नहीं चाहिए। हाँ, nbcc की बात कर ले तो जिसने हाई पे ले रखा है उन्हें लॉसेस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जा रहा है। लेकिन दोस्तों पेशेंस रखना ही होगा, मार्केट में दूसरा कोई ऑप्शन यहाँ पे है नहीं। आगे बढ़ते हैं, स्टॉक में टेक्निकल समझने का प्रयास करेंगे अभी कि स्टॉक में कहाँ तक गिर सकता है। लेकिन सबसे पहले आप देखिए शेयर में कितना कारोबार हुआ है, एक सौ उनचालीस लाख शेयर ट्रेडिंग हुआ है, जिसमें कि तिरपन परसेंट माल उठा लिया गया है। खरीदारी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, अच्छा क्वांटिटी है, तो समझ सकते हो पोजीशन यहाँ पे निवेशक बना रहे गिरावट में। तिरपन परसेंट अगर डिलीवरीज उठाया जा रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है। एंड बी एस ई पर बहुत ही बड़ी अपडेट भी निकल कर आया हुआ है, आप देख सकते हो क्या है इसमें। तीन तारीख का आज का बहुत ही बड़ा अपडेट है। एंड अप्रॉक्स वैल्यू देख सकते हो 42 करोड़ के कंपनी को बहुत ही बढ़िया ऑर्डर यहाँ पे मिल रखा है। S I D B I Vashi redevelopment project, company को रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट पे 42 करोड़ के ऑर्डर मिल रखे हैं। प्रीवियस में 100 करोड़ का ऑर्डर इसे मिला था stock exchange on March 28 2023 and फिर से बहुत ही बढ़िया कंपनी का ऑर्डर मिल रखे हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, अगर कंपनी को अच्छे ऑर्डर मिल रहे हैं तो उसका पॉजिटिव असर तो क्वार्टर के रिजल्ट में देखने को मिलेगा। हालांकि अभी बाजार में वीकनेस है इसलिए स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा है। और आगे देखिए बहुत बड़ा अनाउंसमेंट भी कंपनी ने कर रखा है, issuance of bonus share and fixation of record date. Company bonus भी देने वाली है, जो निवेशक होल्ड किया हुआ है स्टॉक उन्हें बोनस भी मिलने वाला है। बोनस है वन रेशियो टू में, यानी कि अगर आप दो शेयर होल्ड कर रहे हैं तो आपको एक शेयर मिलने वाला है। बहुत ही बड़ी अपडेट है। आने वाले मंडे को, यानी कि सात अक्टूबर 2024 को, इस दिन कंपनी का शेयर टूटकर बोनस में आ जाएगा और प्राइस सेटलमेंट हो जाएँगे। रिकॉर्ड डेट है सात अक्टूबर 2024, यानी कि जो भी निवेशक सात अक्टूबर 2024 तक होल्ड करेगा उन्हें बोनस मिलेगा। तो जो निवेशक सात तारीख को शेयर खरीदेगा उन्हें बोनस नहीं मिलेगा। आपको अगर बोनस लेना है तो आपको चार तक में ही इसमें एंट्री लेना होगा, यानी कि लास्ट आपको कल ही मौका मिलने वाला दोस्तों, क्योंकि फिर सैटरडे आ जाएगा तो समझ सकते हैं छः पाँच और छः सैटरडे संडे रह जाएगा, तो समझ सकते हो चार तारीख तक में ही एंट्री लेना है, तब जाके आपको बोनस मिलने वाला है। नहीं तो दोस्तों बोनस यहाँ पे नहीं मिलेगा। अगर आप बोनस लेना चाहते हैं तो आपको चार तारीख को ही शेयर को खरीदना होगा, तब जाके आपको यहाँ पे बोनस मिलने वाला है। आगे बढ़ते हैं एंड स्टॉक में टेक्निकल समझने का प्रयास करते हैं। आज तो शेयर में अच्छा सा गिरावट देखने को मिल गया, इसके पीछे बाजार बहुत ही बड़ा पैनिक आया, तो आप समझ सकते हैं ब्रेकआउट अभी थोड़ा स्ट्रगल यहाँ पे कर सकता है। मैंने आपको पहले ही बताया ब्रेकआउट इतना आसानी से नहीं होने वाला, लेकिन अगर मार्केट अच्छा रहता दोस्तों तो फिर यहाँ पे शेयर में गिरावट नहीं होता, शेयर सस्टेन करता और बोनस के कारण इसमें खरीदारी अच्छा देखने को मिलता और शेयर तेजी यहाँ पे निकाल के दे सकता था। अब देखिए शेयर उसी रेंज में आ चुका है जहाँ पे स्टॉक सस्टेन कर रहा है। हालांकि आज शेयर आप देख सकते हो इसका लो की बात कर ले एक सौ बावन भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पे देखते हैं। हाँ, आज का लो प्राइस 152 भी है, मतलब एक बड़ा मौका था जिसने माल उठाया, अच्छी बात है। तो समझ सकते हैं आज शेयर 150 के आसपास भी आ गया था, तो स्टॉक में फिर से अच्छा तेजी देखने को मिलेगा। अब बोनस के कारण इसमें थोड़ा अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है, लेकिन बाजार अगर कमजोरी दिखाता है तो फिर शेयर में कमजोरी देखने को मिल सकते हैं। तो ब्रेकआउट होने का चांस यहाँ पे अभी नहीं है। अभी यहाँ पे मार्केट अगर अच्छा करता है तो फिर धीरे स्टॉक फिर से इसी रेंज को आएगा और यहाँ पे एक ही दिन समय मिल रहा है चार तारीख, तो मुझे लगता है कि शेयर अभी इस रेंज में आने वाला है दोस्तों, टाइम यहाँ पे लगेगा। हाँ, बोनस डिक्लेयर होने के बाद शेयर में थोड़ा तेजी देखने को मिल सकता है, यानी कि मंडे के दिन तेजी स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं अभी यहाँ पे आपने अगर हाई पे ले रखा है तो आपको होल्ड यहाँ पे करना ही पड़ेगा। एंड शेयर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात कर ले तो शेयर देखिए अपने सपोर्ट के आसपास बार बार इसी रेंज के आसपास ये आता है, लेकिन एक सौ तिरसठ, एक सौ चौंसठ ये सब रेंज में स्टॉक संभलता हुआ दिख रहा है। तो अभी शेयर इसी रेंज में कारोबार करने वाला है और अभी इसी रेंज में रहने वाला है, तो जब तक कि कोई गुड न्यूज़ निकल कर नहीं आता है तब तक यहाँ पे आपको इंतजार करना पड़ सकता है। और सबसे बड़ा पॉइंट ये है कंपनी के क्वार्टर के रिजल्ट भी आने वाले हैं, तो रिजल्ट देखिए कब कंपनी अपडेट निकाल देती है, रिजल्ट का डेट अभी नहीं आया हुआ है। जैसे ही कोई अपडेट आता है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। अच्छे रिजल्ट आएंगे तो यहाँ पे बात बनेगा, नहीं तो देख सकते हो लास्ट टाइम से लॉस ही हुआ था, तो इस बार अच्छे प्रॉफिट कंपनी को होना चाहिए, तभी यहाँ पे स्टॉक में फिर से अच्छा तेजी आएगा दोस्तों। तो मार्केट में ऐसा होता है, एक टाइम होता है रैली ही रैली, एक टाइम होता है बेरिश ही बेरिश होता है, तो समय यहाँ पे देना ही पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल पे फर्स्ट टाइम अगर आप विजिट किए हैं तो please subscribe and hit the like button. Thank you.